हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग Polynomials के बारे में पढ़ेंगे। Class 9th में आप लोगों ने Polynomials के बारे में पढ़ा है, फैक्टर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम और बेसिक डेफिनेशन ऑफ Polynomials, उसको कैसे अरेंज करते हैं, टर्म्स क्या कहलाते हैं। अब हम लोग उसी कॉन्सेप्ट को लेके आगे बढ़ेंगे और Class 10th के हिसाब से इसमें हम लोग थोड़ा डीपर जाएंगे चीज़ों को समझने के लिए। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं डेफिनेशन क्या होता है पॉलिनोमियल का। आपको पता भी होगा, पर हम लोग दोबारा रिविजिट करते हैं उस चीज़ को। Polynomial in x is an algebraic expression containing only non-negative integral powers of x when arranged in ascending or descending powers of x. अब ये काफ़ी टेक्निकल सा डेफिनेशन है, इसको हम लोग, अ, ब्रेकअप करते हैं और एक-एक शब्द को समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली क्या हम कहना चाह रहे हैं। Polynomials in x, ये x क्या है? सबसे पहले वेरिएबल जो होता है उसको हम लोग x कहते हैं। ये x ज़रूरी नहीं है कि x हो, a हो सकता है, b हो सकता है, y हो सकता है, z हो सकता है, लेकिन ये वो वैल्यू है जो बदलती है। क्या बदलता है क्या नहीं बदलता है अभी हम लोग जब इसका मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन करेंगे तो समझेंगे। लेकिन अभी ये समझिए कि वो चीज़ जिसकी वैल्यू बदलती है किसी भी एक्सप्रेशन, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, उसको हम लोग वेरिएबल कहते हैं। तो पॉलिनोमियल इन एक्स, यहाँ हम लोग सिर्फ एक वेरिएबल वाली चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। पॉलिनोमियल एक वेरिएबल के लिए भी हो सकता है, दो के लिए भी हो सकता है, तीन के लिए भी हो सकता है, लेकिन हमारा जो स्कोप है वो सिंगल वेरिएबल या मोनोवेरिएट एक्सप्रेशंस के लिए है। तो हम लोग सिर्फ पॉलिनोमियल इन एक्स के बारे में पढ़ रहे हैं। Is an algebraic expression. Algebraic expression क्या करता है? एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन किसी भी मैथमेटिकल स्टेटमेंट को अगर हम अलजेब्रा के थ्रू फॉर्मुलेट करके प्रेजेंट करते हैं, उस चीज़ को एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहते हैं। एग्जाम्पल अगर हम लोग लें, two x plus three, three x cube plus two root x, ये दोनों क्या है? एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। क्यों? इसमें हम लोग कांस्टेंट वैल्यूज होती हैं जिनको हम कोएफिशिएंट कहते हैं। टर्म्स को सेपरेट करने के लिए प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है और एक वेरिएबल होगा, तो ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हो गया। तो ये सारे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस हो गए। लेकिन हम पॉलिनोमियल किस तरह के एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को कहते हैं? जिसमें नॉन नेगेटिव इंटीग्रल पावर्स हो। Non negative integral powers, integers क्या होते हैं? आप, आप जैसे जैसे जीरो से इधर आते जाएं, लेफ्ट आते जाएं, राइट जाते जाएं, तो ये जो नंबर्स आ रहे हैं ये सारे इंटीजर्स होते हैं। नॉन नेगेटिव, ये सारे नंबर्स क्या हो गए? नेगेटिव। तो इन सबको हम लोग नहीं लेते हैं। जीरो क्या है? Zero is a non negative number. तो वो सारे इंटीजर्स जीरो एंड अबव, अगर x के पावर में जीरो एंड अबव कोई भी इंटीजर आए और उसके अलावा कोई और ना आए, क्योंकि यहां ओनली लिखा है, इंटीजर हो और इंटीजर के अलावा कोई भी x का पावर ना हो, वैसे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को हम पॉलिनोमियल कहते हैं।
तो अगर हम इन दोनों एग्जाम्पल्स को देखें, ये दोनों एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन थे, लेकिन इसमें पॉलिनोमियल क्या दोनों पॉलिनोमियल है या एक पॉलिनोमियल है, कैसे समझ में आएगा? यहाँ देखेंगे x की पावर क्या है? वन, जो कि एक इंटीजर है, नॉन नेगेटिव। तो ये हमारा पॉलिनोमियल हो गया, क्या, क्योंकि यहाँ पे x की और कोई पावर है नहीं। दूसरे एक्सप्रेशन में अगर हम देखें x की पावर क्या है? थ्री, जो कि इंटीजर है। यहाँ पे अगर हम देखें x की पावर क्या है, स्क्वायर रूट को हम पावर क्या कहते हैं? हाफ। तो क्या ये नॉन नेगेटिव है? बिल्कुल नॉन नेगेटिव है, लेकिन क्या ये इंटीजर है? नहीं, ये एक फ्रैक्शन है। तो क्या इस पूरे एक्सप्रेशन में x की सारी पावर्स नॉन नेगेटिव इंटीजर मिली? नहीं मिली, क्योंकि सिर्फ इसमें इंटीजर तो है लेकिन दूसरे टर्म में नहीं है, तो इसको हम लोग पॉलिनोमियल नहीं कहेंगे। तो बेसिक डेफिनेशन क्या है कि किसी भी वेरिएबल में पॉलिनोमियल वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है जिसमें x या वेरिएबल जो है उसके पावर्स नॉन नेगेटिव और इंटीग्रल है, और सिर्फ और सिर्फ नॉन नेगेटिव इंटीग्रल है। इसी चीज को यहाँ पे हम लोग आगे लिखते हैं कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी पॉलिनोमियल एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखें। जैसे मैं two x cube plus three x plus two x square लिखूं तो ये इसके बराबर ही है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन इस चीज़ को हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हैं। जो हम यहाँ पे ये लिख रहे हैं कि असेंडिंग या डिसेंडिंग पावर्स ऑफ एक्स में पॉलिनोमियल होता है, तो वो पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। ये वाला फॉर्म स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, तो हम हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म हमारा ये है कि आप x की पावर्स को डिसेंडिंग या असेंडिंग पावर्स में लिखें। तो अगर हम इसको असेंडिंग पावर में लिखेंगे तो हमारा पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन स्टैंडर्ड फॉर्म में ये हो जाएगा। अगर हम इसको डिसेंडिंग में लिखेंगे तो हमारा पॉलिनोमियल इन स्टैंडर्ड फॉर्म ये हो जाएगा। दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म है, तीनों पॉलिनोमियल है लेकिन ये दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो बेसिक डेफिनेशन हमारा ये है। अब हम लोग सेकेंड पॉइंट पे आएंगे जो कि है क्लासिफिकेशन ऑफ Polynomials.